दोस्तों, भूल कर भी ना खरीदे ऐसी राखी, नहीं तो होगा बहुत बड़ा अनर्थ। ओम नमः शिवाय दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको रक्षाबंधन से जुड़ी कुछ खास बातें बताने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। रक्षाबंधन का त्यौहार हर साल सावन माह की पूर्णिमा तिथि के दिन मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांध उसकी लंबी आयु की कामना करती है। इस बार रक्षाबंधन 11 अगस्त गुरुवार के दिन मनाया जाएगा। ज्योतिष अनुसार सावन पूर्णिमा की तिथि 11 अगस्त से शुरू होगी। 12 अगस्त सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक ही रहेगी। 11 अगस्त को पूरा दिन भद्रकाल होने के कारण लोग 12 अगस्त को राखी मनाने की सोच रहे हैं। ज्योतिष अनुसार रक्षाबंधन का टीका शुभ मुहूर्त में ही करना लाभदायी होता है। रक्षाबंधन के खास मौके पर बाजारों में भी रंग बिरंगियाँ खूब मिल रही हैं, लेकिन राखी बांधते समय बहनों को कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। भाइयों की कलाई पर किस तरह की राखी बांधें, आइए बताते हैं। तरह तरह के डिजाइन वाली राखियों से बाजार अटा भरा पड़ा है। ऐसे में बहनें भाई के लिए राखी खरीदते समय थोड़ी सावधानी रखें। राखी पर किसी भी प्रकार का अशुभ चिन्ह न बना हुआ हो। आमतौर पर बच्चों के लिए इस तरह की राखी देखी जाती है, जो देखते ही आकर्षित तो करती है, लेकिन ये शुभ नहीं होती है। वैसे तो भगवान की तस्वीर वाली राखी खरीदना लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। उनका मानना है कि इससे भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। दरअसल राखियाँ भाइयों की कलाई पर लंबे समय तक बंधी रहती है। ऐसे में उस पर गंदे हाथ भी लगते हैं या फिर कई बार टूट कर गिर जाती हैं। इन दोनों की स्थितियों में भगवान का अपमान होता है। ऐसे में इस तरह की राखी बांधने से परहेज करें। कई बार राखी रखे रखे भी टूट जाती है या फिर ख़राब हो जाती है। ऐसे में इस तरह की राखी भूल से भी ना बांधें। इस तरह की राखियों को हिंदू धर्म में अशुभ माना जाता है। पूजा में खंडित चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रक्षाबंधन का पर्व भाई बहन और भाई बहन के प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इस दिन बहनें भाइयों की सुख समृद्धि की कामना भी करती हैं। इस दिन भाइयों को गलती से भी काले रंग की राखी न बांधें। काला रंग नकारात्मक का प्रतीक है। शुभ कार्यों में इस रंग का प्रयोग नहीं ही किया जाए तो अच्छा है। ओम नमः शिवाय। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय शिव शंभु भोले।